जिसके उपर छट्रिस केसे उसका भी इंकाउंटर करवा देते हैं, जिसके उपर एक केसे बेगुनाय उनका भी इंकाउंटर करवा दिये हैं ये लोग, अगर इसमें 15 लोग सामी ही, 14 लोग सामी हैं तो सब का इंकाउंटर होना चाहिए, ये जो दिखाते हैं न ये कानून व वहरेमी से इंकाउंटर कर दिया हम यही चाहते हैं कि सबका इंकाउंटर हो इंसाफ मिले इस सरकार में हम अभी तक तो सरकार के खिलाफ कुछ नहीं बोल रहे थे लेकिन वास्तों में जो हो रहा है बहुत गलत हो रहा है यह नहीं होना चाहिए जाहे पिर इसमें भी पच्छी मिलनी चाहिए कानून के तरफ से अगर कोई गुना करता है तो उसकी सज़ा पोर्ट देता है ना कि पुलिस ऐसे इंकाउंटर कर देगा आपके भाई का क्या सुभाव था किस तरह से कैसे आप लोगों के बीच में रहते थे सर हमारे भाई का सुभाव एकदम सरल था पंडमे लिकने में भी अच्छे थे हम लोगों के साथ एकदम फ्रेंड के जैसे बीएगियर उनका था और गये से तो बात भी होती थी और हम लोगों से बहुत जादा उनको लगाव स्नेता जैसे कि हर एक भाई बहन में होता है और आ कि हमारा इंकाउंटर ना हो जायती जूठा को आ क्यों फैल आ रहे हैं कि फाइरिंग हुई मूट वेड़ हुआ कुछ नहीं हुआ उसमें फिर पुलिस को भी मरना चाहिए था ना पुलिस का एंकाउंटर क्यों नहीं हुआ आधरी बार कम आये थे आपके भाई आधरी बार 3 जून को आये थे 4 जून को उनका टिकत था मुआपस चले गये थे सूरत वहीं रहते थे तो क्या एक साजिस्त है ताको भाई के हत्ते हुई रिष्टित न करा है। हम लोगों को पता है ये तो सिर्फ जिन लोगों ने करवाया उनको पता है बिने सिंग और बिने सुकला को और या तो भगवान को पता है। और बाकी सुल्टानपूर में नाम था। पुलिस ने उसको इंकाउंटर करके मत्वहोंसित कर दिया। हम लोगों कोई जांकारी वे इस विस्तम नहीं है। लास्ट में गाव में कवाया था। तीन माई में आया था चार जून को गहते हैं। एक सरकार लगातार जो है विपच्छ हमलावर था सरकार पर की एक जाती बीसेस को टार्गेट किया जा रहा है। इंकाउंटर किया जा रहा है। चलो अभिय स्यादोजी का इक्छा तो पूडी होगे, कम से कम ठाकरो के इंकाउंट करके है।